नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari Totke में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे शादीशुदा जिंदगी को बर्बाद होने से बचाएंगे ये तीन उपाय और रिश्ते की डोर होगी मजबूत। जी हाँ, तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, जिससे कि आपको नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। एक happy married life जीने के लिए pati patni ka rishta मजबूत होना चाहिए। हालांकि हर शादीशुदा लोगों की जिंदगी में कुछ न कुछ समस्याएं आती रहती हैं। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो चिंता ना करें, आज आपको बताते हैं कुछ उपाय जो शादीशुदा जिंदगी को बर्बाद होने से बचाएंगे। पहला उपाय है शिव पार्वती पूजा। शिव पार्वती की जोड़ी इतनी अच्छी है कि लोग इन दोनों की मिसाल सबको देते हैं। अगर आप भी अपने जीवन साथी के साथ अच्छा शादीशुदा जीवन बिताना चाहते हैं तो आपको शिव पार्वती की पूजा जरूर करनी चाहिए। इसके लिए मैरिड कपल को साथ में पूजा में बैठना चाहिए। सुबह स्नान करें, लाल वस्त्र धारण करें। उसके बाद शिव जी और पार्वती माता की प्रतिमा के सामने दो घी के दीपक जलाएं। अब दोनों की बारी-बारी से आरती करें। इस दौरान पति और पत्नी दोनों को एक साथ आरती करनी चाहिए। हाथ जोड़कर शिव पार्वती के सामने माथा टेकें और उनके सामने अपनी समस्या रखें। जिस दिन आप ये उपाय रखें उस दिन व्रत भी जरूर करें। इस उपाय से आप दोनों की मैरिड लाइफ की हर समस्या हल हो जाएगी। दूसरा उपाय, माँ लक्ष्मी का वंदन। एक happy married life के लिए आपको आर्थिक रूप से मजबूत होना भी जरूरी है। कई बार पैसों की वजह से कपल्स के बीच लड़ाई होती है। ऐसे में अगर आप अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत रखें तो उसके लिए आपको माँ लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। जीवन साथी के साथ मिलकर ऐसा करें। दोनों स्नान करें, पीले वस्त्र पहने, माँ के आगे दीपक और अगरबत्ती जलाएं। पति अपने सीधे हाथ की हथेली पत्नी के सीधे हाथ की हथेली के ऊपर रख दे। अब इस हथेली पर आपको पान का पत्ता रखना है और उस पत्ते के ऊपर एक चांदी का सिक्का रखें। दोनों साथ में मंत्र बोले, ओम श्रीम ह्रीम क्लीम त्रिभुवन महालक्ष्मये अस्माक दारिद्र्य नाश्य प्रचुर धन देही देही क्लीम ह्रीम श्रीम ओम। इस मंत्र का जाप करने के बाद माँ लक्ष्मी के सामने हाथ जोड़ें, माथा टेकें और धन से संबंधित समस्या बताएं। चांदी का जो सिक्का आपने इस्तेमाल किया पूजा में, उसे आप तिजोरी में रख दें। इससे आपके घर में धन लक्ष्मी जरूर आएंगी और बरकत बनी रहेगी। तीसरा उपाय है गणेश पूजन। ये उपाय उन लोगों के लिए है जिनका अपने पति या पत्नी से बहुत ज्यादा झगड़ा होता है और उनके रिश्ते ठीक नहीं रहते हैं। जाहिर है लड़ाई होगी तो आप दोनों साथ में उपाय नहीं कर पाएंगे। इसके लिए अकेले अपने पार्टनर से मजबूत रिश्ता बनाने के लिए आप इसे कर सकते हैं। इस उपाय के तहत आपको बुधवार के दिन पीपल के पत्ते पर अपने लाइफ पार्टनर का नाम लिखना होगा। इसे आप सिंदूर से लिखें। इसके बाद गणेश जी के सामने उस पत्ते को रखें और उसकी पूजा करें। पूजा समाप्त होने के बाद गणेश जी को अपनी समस्या बताएं और पीपल के पत्ते को बरगद के पेड़ के पास जमीन में गाड़ दें। इसे आप पीपल के पेड़ के पास भी गाड़ सकते हैं। इससे आपके जीवन की समस्याओं का नाश होगा और आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपकी जीवन की जितनी भी समस्याएं हैं वो खत्म हो जाएंगी और आप फिर से खुशी-खुशी रह पाएंगे। तो दोस्तों, ये तो थे तीन उपाय। आप इनमें से जो भी उपाय आपको समय मिले आप करना चाहें वो जरूर करके देखिए। इससे आपके जीवन में खुशियां जरूर आएंगी।
देखते रहिए Chamatkari Totke.